नमस्कार साथियो आज मैं सीमा गुपता आज पिर आप सभी की सामने एक चर्चा कभी से लाई हूँ और वो चर्चा कभी से है कि जीवन में सतत अध्यन करना क्यों जरूरी है साथियो यदि हम जीवन में सतत अध्यन करते हैं तो हमारा सतत विकास होता है हमारे विकास की जो गती होती है, वो कभी रूपती नहीं है। और जैते ही यह विकास की प्रक्रिया सतत रूप से हमारे जीवन में आगे बढ़ती है, तो साथियों आप मानिये कि आप लगतार एक नए उचाईयों को चुँएंगे, लगतार आप नए लक्ष को प्राप्त करेंगे क्योंकि कहा जाता है कि यदी आप सतत अध्यन करते हैं सतत अभ्यास करते हैं सतत रणिती के साथ अपने कारेओं का पुनरिख्छा करते हैं तो आप निरंतर सफल होते हैं और यदि सतत अध्यन को आप इसमें मैच कर दिये, तो फिर जो लक्ष प्राप्ति का जो गुड़ो होता है, मुल्ले होता है, वो बहुमुल्ले हो जाता है साथियों. आपको बता रहा है साथियों कि जीवन में एक उद्धे से रखिए कि आप स्वेम में मुल्ले के रूप में आप आगे बढ़ेंगे, यदि आप बहुमुले होंगे, तो आपके आसपास का वातवरण भी बहुमुले होगा, इसलिए आप हैबिट डालिये, सतत अध्यन करने का यदि आप महत्तपूर, प्रसिद्ध, चर्चित, वेक्तित्तों का अध्यन करते हैं, तो उनका जो गुड़ है, वो क्या करते हैं, अपने जीवन के सबलता के लिए कैसे आगे बढ़े, उससे आप लगतार सीखते हैं, और आप स्वेम नहीं जानेंगे कि कैसे आपने बरतन हो गया, क्योंकि जब आपका डिसीजन लेनी की समय आता है, तो आपको खुद नहीं पता रहता है कि आप कैसी ताच्छा डिसीजन कर पाए, यदि आप उचे उचे हस्तियों से, चर्चित वेक्तियों से, समाज के प्रतिशित वेक्तियों के जीवनी का अध्यन किये आते हैं, तो आवसे जो डिसीजन मेकिंग आपका होता है, वो काफी स्ट्रॉंग होता है, पर दोसरी तरफ, जब हम अच्छे अच्छे लोगों के लाइफ से सम्मंदित, इस्ट्रेजी वेगरब पढ़ते हैं, तो हमें कैसे, किस परस्तिती में क्या करना है, ये सब हम सीख में ये हुआ, अगर हम ऐसी रड़निती अपनाते हैं, तो ऐसी उसका परेडाम निकलेगा, तिन तमाम प्रकार के कला हम सीखते हैं, और यह हमें मिलता है सतत अध्यान से, हम ये सोचेंगे कि क्या परक पढ़ता है एक घंटा पढ़ने से, क्या करना है, लेकि साथियों आप हैबिट डाल लिए, कि प्रती दिन आप पाच पेच किसी भी प्रसिद्ध व्यक्तित्तों के जीवनी को पढ़ेंगे, तो आप सोच नहीं सकते हैं, कि वह पाच पेच आपके जीवन के नए अध्याय को बनाएगा, वह पाच पेच आपके जीवन में समाजिक, आर्थिक, र सल बाद देखेंगे, कि कैसे एक जादूए रूप से एक परिवर्तन हो गया, तो साथियों, जीवन में अवस्ते ही सतत अभ्यास करिए, सतत अध्यान करिए, यदि आप अपने कॉम्पटीशन परिच्छाओं को पास कर लिये हैं, तब भी आप अपने इस पढ़ाई के कितने भी प्यास्त हो, कितने भी हमारे पास समय ना हो, इसके बावजूद हमें अपने जीवन में हर दिन पाच पेज पढ़ने का समय अवस्ते निकालना है, यदि हम अपने जीवन में प्रती दिन फाइफ पेज रीट किये, तो अवस्ते ही आपके जीवन में एक काई परिवर्दन होगा लोग लोग के आपका उधारण देंगे की हां मैंने इनसे सीखा तो साथियों कि आप इस हैबिट को लाएगे अध्यान in आपके सपलता को आयाम देगा सतत अध्यान हे आपके confidently को संपोड़ बनैगा सतत सतत अध्यन ही आपके व्यक्टित तुमें नयापन लाएगा सतत अध्यन ही आपको नसित स्वस्त मान सिकता देगा बलकि स्वस्त भी रखेगा तो साथियों इसी महत्पूर सुचरा के साथ कि कैसी सतत अभ्याद से हमारे प्रसनालिटी में निखा राता है मैं सीमा गुपता आप तवी के बिदा लेती नमस्कार